Hello everyone, today I am going to teach you Evaluation Activity from English FL क्या है, यह Evaluation Activity है, जो English FL से मैं बता रही हूँ अब मैंने पिछली वीडियो में आपको बताया था Activity 4 में आरेंज करने का है, जो Story से लिया गया है, Mr. Rabbit, Plaza, Prank, जो lesson है Story है, उसमें से, जो sequence दिये गये हैं उसको क्या है, हमें correct करना है तो यह sentence क्या है, arrange करके लिखना है I read once again, arrange the sentences in the correct sequence of the story मैं फिर से sentence को लिए करती हूँ, उसके बाद हम क्या करेंगे sentence को बराबर arrange करके, story complete करेंगे Mr. Rabbit asked for help from Mr. Elephant and Mr. Well Mr. Rabbit ran into the bushes and beat the drum Mr. Rabbit tied another end of the rope round Mr. Elephant's trunk Mr. Elephant and Mr. Well talked about their size Mr. Rabbit laughed when he saw them falling down Mr. Elephant and Mr. Well pulled each other with all their strength Mr. Rabbit tied one end of the rope round Mr. Well Mr. Elephant fell over backwards Mr. Elephant and Mr. Well turned over in the air अभी जो सेंटेंस आड़े जो दिये गए है हुद्र सिधर है जो स्टोरी के जो स्टोरी के जो सिक्वेंस के बाद वह नहीं है स्टोरी जदी कहीं करेंगे नहीं है वो सिक्वेंस तो हमें के sentence को क्या करने का है अरेंज करने का है जो इसमें से first sentence कुन सा आएगा वो हम यहाँ पर अरेंज करके लिखेंगे यहर आंसर दिये है नमबर वन में है पहला आएगा Mr. Elephant and Mr. Well पहले वो दोनों क्या करते हैं दोनों मिलते हैं तो दोनों आपस में बाती करते हैं वो बुलता है के लैंड पर क्या है Mr. Elephant को के तुम लैंड पर तुम बिगेस्ट हो क्रीचर अंद लैंड हो और में हूँ तो वसी में वाटर में जो है वो सबसे बड़ा क्रीचर है इंदा इसी में समंदर का बड़ा एनिमल हूँ आप तो हैं जो जमीन के बड़े एनिमल है तो दोना आपस में ये सब बाते करते हैं तो ये सब सुनता है Mr. Rabbit वो दोनों के जो घमट को केसे वो चूर करता है मैंने आपको बता दिये स्टॉरी में फर्स सेंटेस आएगा Mr. Elephant and Mr. Vail टॉक्ड बाते कर रहे थे about their size जहां पर about their size जो इसमें यहां पर पोर्त नमबर का सेंटेस है वो फर्स्ट में आएगा Mr. Elephant and Mr. Vail टॉक्ड बाते कर रहे थे about their size जो है फर्स सेंटेस आएगा स्टार्टिंग यहां से होती है स्टॉरी की Mr. Elephant and Mr. Vail टॉक्ड अबाउट their size नमबर टू Mr. Rabbit ask for help from Mr. Elephant and Mr. Vail जो फर्स्ट नमबर का है वो सेंटेस सेंटेस सेंट में आएगा वो भी Mr. Rabbit पुछता है कि मुझे मेरी हेल्प करोगे दोनों को पुछता है Mr. Elephant और Mr. Vail को पुछता है कि मेरी मदद करोगे तुम आस्क डॉ जो नमबर वन का सेंटेस सेंटेस है वो सेंटेस में आएगा नमबर टू Mr. Rabbit asked for help from Mr. Elephant and Mr. Vail जो सेंटेस का था वो सेंटेस में आएगा और जो पौत नमबर में जो सेंटेस था वो फर्स्ट में आया है अब नमबर 3 में है इसके बाद क्या होता है Mr. Rabbit बानता है Tide येन बानता है 1 and जो रसी का एक स्चड़ा होता है वो किसको बानता है Mr. Well को बानता है तो क्या है यहाँ पर यहाँ है क्या Mr. Rabbit है Tide क्या लिखा हुआ है Mr. Rabbit Tide जो 7 नमबर का दिया हुआ है वो क्या आएगा वो फोर्त नमबर में आएगा Mr. Rabbit Tide 1 and of the rock round Mr. Well Mr. Well के जो होता है इसके बादी से बानता है Mr. Rabbit Tide 1 and of the rock round Mr. Well इसमें यहाँ पर आएगा 7th नमबर का यह सेंटेंस से वो थड़ में आएगा No.4 Mr. Rabbit Tide Another एक and तो उसको Mr. Well से बानता है अब दूसरा चेड़ा जो होता है रॉप का वो रसी का वो किसको बानतेगा वो Mr. Elephant के टंग से तो यह सेंटेंस कहां दिया हुआ है यह सेंटेंस नमबर खड़ में दिया हुआ है वो आएगा 4th में Mr. Rabbit Tide Another किससे बानता हो Elephant की इसकी जब सून होती है उससे बानता Mr. Rabbit Tide Another एंड आप दा रॉप राउंड Mr. Elephant's टंग एक चड़ा उसने वेल को बानता और एक चड़ा के रहे होता है Mr. Elephant की टंग से बानता नमबर 5 Mr. Rabbit Rain दोड़ा वो कहां दोड़ा इन्टू धा यहां जब गुशीज गुशीज में दोड़ा वो गुशीज के अंदर चला गया एंड बीट धा ड्रम क्या बजाने लगा वो ड्रम को जोड़ो से बजाने लगा Mr. Rabbit क्या है Rain Mr. Rabbit Second number में है वो फिप्त में आएगा Mr. Rabbit ran इन्टू धा गुशीज ज़ाड़ियों में जाकर क्या गया वो भागा ज़ाड़ियों के अंदर भागा एंड बीट धा ड्रम वो क्या करने लगा वो ड्रम बजाने लगा तब फिप्त नमबर में आएगा Mr. Rabbit ran इन्टू धा गुशीज एंड बीट धा ड्रम नमबर शीक्स Mr. Elephant उसके बाद क्या होता है Mr. Elephant एंड Mr. Vail पुल्ड इच अदर वो क्या खेचने लगे एक दूसरे को Mr. Elephant और Mr. क्या है वो क्या करने लगे जो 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 से एक दूसरे को खेचने लगे यह नमबर शीक्स में दिया हुआ है अब यहाँ पर आएगा शीक्स में ही आएगा यह Mr. Elephant and Mr. Vail पुल्ड एक दूसरे को खेचने लगे ताकत से इच अदर वित ओल धेर स्टेंज इतनी उनकी ताकत थी पुल्ड एच अदर वित ओल धेर स्टेंज ताकत उनकी जितनी ताकत थी उतनी ताकत से दोना जुसरे को खेचने लगे यह नमबर शीक्स में आएगा अब आएगा नमबर 7 Mr. Elephant fell over कहा गिरा वो backwards कहा पर गिरा Mr. Elephant कहा पर गिरा backwards fell over backwards and Mr. Well अब जो last number का sentence है वो किस में आएगा जो 8 number का है वो आएगा number 7 में Mr. Elephant fell over backwards and Mr. Well कहा गिरा वो turned over in the air इन आएगा नमबर 7 Mr. Elephant fell over backwards and Mr. Well turned over in the air now last sentence Mr. Rabbit क्या है वो दोनों को एक बिस्टर से गिर्टगी देखा देखा उसने एक इधर गिर्टा है एक उधर गिर्टगी उनके हड़ी पसली तूड़ गई तो क्या है खुबजोर जोस्ते हसा वो last में वो बहुत हसा है देख देखे उनकी दोनों की हालत एट में क्या है आएगा लास्ट नमबर में Mr. Rabbit laughed when he saw them falling down जो में उनकों गिर्टे देखकर Mr. Rabbit बहुत हसा बहुत हसा हमको देख देख देखे हस्ता ही रहा तो यह क्या हैगा last sentence आएगा जो एट नमबर में है Mr. Rabbit laughed when he saw उसने देखा so them falling down अब मैं एक बर प्रिश रिट करती हूँ answer पहले नमबर में आएगा Mr. Elephant and Mr. Vail talked about their size number 2 Mr. Rabbit asked for help from Mr. Elephant and Mr. Vail number 3 Mr. Rabbit tied one end of the rope round Mr. Vail number 4 Mr. Rabbit tied another end of the rope round Mr. Elephant's trunk number 5 Mr. Rabbit ran into the bushes and beat the drum number 6 Mr. Elephant and Mr. Vail pulled each other with all their strength number 7 Mr. Elephant fell over Mr. Elephant fell over backwards and Mr. Vail turned over in the air now last sentence number 8 Mr. Rabbit laughed when he saw them falling down यहार activity number 5 दिवत्तर ही गई है यहार activity 5 पर आएंगे यहार आंसर दी following question अब answer लिखने के हैं questions के यहां question दिये हैं question दिया गया है swimming lesson से जो है poem है नमबर वन है वीच सीजन इस दा बॉइ talking about जो बॉइ है वो कुँजी सीजन के बारे में बता रहा है ठीक्या है बात करता है जो बॉइ है वो कुँजी सीजन के बात करता है number 1 वीच सीजन इस दा बॉइ talking about आइसा लिखेंगे the boy is talking के लिखेंगे यहां से the boy is talking about the summer season the boy is talking about the summer season इसके बाउट बात करता है वो the boy is talking about the summer season अब यह learn करने का है हमको अच्छी तरह से the boy is talking about the summer season फिखेंगे summer season में ही streaming करने मज़ा आता है पाने ठंडा ठंडा होता है बहुत कर्मी होती है तो क्या है streaming करने बहुत मज़ा आता है इसका नाम है swimming है यह जो poem है उसका और यह season कोन से season की बात करता है वो यह जो लड़का है वो summer season अबाउट बोलता है क्योंकि उससे तेरने में बहुत मज़ा था swimming करने ठंडे ठंडे पानी में तो the boy is talking about the summer season the boy is talking about the summer season now question number two what is the boy's daily activity अब जो लड़का है उसकी रोसकी activity क्या है उमें बताना है लिखना है question number two है what is the boy's daily activity क्या है what is the boy's daily activity आइसे लिखेंगे the boy's daily activity is swimming क्या है boy की daily activity the boy's daily activity is swimming क्या है क्या है आई हुक्या है जो टेली जाता है swimming करने बड़ा मज़ा आता है पानी ठंडे ठंड़ा होता है अच्शन रिखनी भी बहूत पड़ती है घरमी में ठंडे पानी मैं जाने में मज़ा आता है जो जो honeymoon जाना में जाना है दीख हैं उसकी daily activity किया है रोज़ उसको कहा जाता है वो सिमीन पोल में जाता है स्वीमीन करने जाता है तो लिपने अग्वा के में आभना टीवीटी कालई तरल Is Deni Martin ौय के लड़के जाता है किनर ँग्वा में इसके लड़के की डैली एक्टिवीटी क्या है लाचिक में उसके लड़के है कि सुमींग एक युछ क्त्री होज़ देपween डू का क्या करता है क्या कि दा बाहि हो सिमिंग क्या क्या करने में what does the boy do while swimming आसे लिखेंगे while swimming the boy dives while swimming swimming जो करता है इसको दर्मियान फूबोई क्या करता है the boy dives plots केरता है splashes करता है छपचबिया करता है plunges करता है laps करता हसता भी है and chill लाता भी है while swimming the boy dives plots splashes plunges laughs and shouts while swimming मैं एक एक वड़ बता रही हूँ आपको अच्छी तरह से लिखेंगे लेंग करना है और अच्छी तरह लेडिंग सीखना है while swimming the boy dies plots splashes plunges laughs and shouts तो यह क्या करता है swimming दर में इससे बातें बोई करता है number four how does he feel when his father ask him to stop swimming swimming तो लड़के क्या फील करता है इसको क्या मेसूस होता है he feels like crying तो यह क्या है तो यह क्या है his father अच्छी है to stop swimming he feels like crying नमबर फाइड़ को पसंद करता है उसका कुछ के जो डैड़ी है उसे ज़्यादा हो डैड़ी डग को क्यों पहुत पसंद करता है वाइड़ क्यों उसका रिजन देना है हमको नमबर फाइड़ है वाइड़ देना है उसका रिजन देना है कि एस लगाएंगे दा बोई लाइक्स डड़ी ड़को मौर देन इस और ड़ी विकॉस क्यों के ड़ी ड़को लैट्स इस चिल्डरन जाने उसके जो बच्चे हैं ड़ी ड़को आपके बच्चों को जाने देता है कहां पर सीविंग करने जहां तक उन्हें अच्छा लगता है वहां तक उन्हें तेरने के लिए परिमिशन देता है बट उसके जो बोई के फादर हैं उसे वापस बुला लेते हैं आगे तेरने नहीं देते हैं तो क्या करता है अपने जो फादर है ड़ी है उससे ज्यादा वो ड़ी ड़क के फादर क को लाइ करता है, आसा लिखेंगे, the boy likes daddy duck more than his own daddy because daddy duck lets his children swim as long as they like.